खटता हुआ पानी अब शेरों के जुंड के लिए वापस आने का संकेत है ये बुसांगा प्लेंज के दल्दली इलाके के शेर है यहाँ पंजे शायद ही कभी सूखे रहते हैं क्योंकि इनके शिकार हैं अफरीका में पानी को सबसे ज्यादा पसंद करने वाले हिरान पूकू और ब्लाक लेच्वे एंटिलोप गहरे दल्दली इलाकों में जमा होकर शेरों से बचे रहने की कोशिश करते हैं दल्दली इलाके की जिंदगी में ढले शेरों के इस जुंड ने शिकार के तरीके को निखार लिया है लेकिन बुसांगा के सबसे उंचे दर्जे के शिकारियों में शेर अकेले नहीं है पानी में नाइल क्रोकोडाइल्स का पलड़ा भारी रहता है हर कदम के साथ शेर इस पुराने युद्धा के अखाडे में उतरता जा रहा है शिकार करने के सबसे अच्छे इलाकों तक पहुँचने के लिए बुसांगा स्वांप्स के शेरों को मगर मच्छों से भरे पानी में उतरना पड़ता है ये शेरनी अपने इनाम ब्लाक लिच्वी तक पहुँचने के लिए जान जोखिम में डाल रही है पानी में घुसकर ये दबे पाउं आगे बढ़ रही है इसे शिकार के बहुत करीब पहुचना होगा याने बहुत करीब उची घास में छिप कर इसने शिकार को अपने पास आने दिया और फिर बहुत तेज रफ्तार से ख़देड कर इसने इसे दबोच लिया इसकी काम्याबी का मतलब है कि ये अपना और अपने तीन भूखे बच्चों का पेट भर पाएगी पानी की ये दुनिया इन बच्चों के लिए नई है लेकिन जल्दी ही ये भी दलदलों के उस्ताद बन जाएंगे इनकी माँ बहुत अच्छी टीचर है शेर के बच्चों को पालने की लगभग सारी जिम्मेदारी शेरनिया ही उठाती है लेकिन दल्दल के कुछ जीवों के बच्चों को अपने बूती पर रहना पड़ता है